Hello everyone, are we live now? क्या हम लोग लाइव हैं अभी? स्टार्ट करें आज का सेशन? ठीक है, तो आज मैं तुम्हें पहले से ही बता रही हूँ कि गाइज आज हम लोग थोड़ा सा जल्दी जल्दी रैपिड फायर टाइप करेंगे। Why? Because national and international news में बहुत सारी न्यूज़ हैं, तो अगर आप लोग चाहते हो कि बहुत सारी न्यूज़ हम क्लास के अंदर कवर कर पाएँ तो फटाफट फटाफट इसको कवर करना पड़ेगा। जैसे कि स्टैटिक वाले जो क्वेश्चंस हैं वो ज़्यादातर स्टैटिक वाले क्वेश्चंस आते हैं फ्रॉम बैंकिंग अवेयरनेस रिलेटेड या banking current affairs रिलेटेड आते हैं। <laughs> चलो ठीक है। Good afternoon Rinki, good afternoon only and only banking, good afternoon Nabanita, hello Abhinav, hello Surabhi, Sakshi, good afternoon. चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं आज का session without any delay. Oliveboard YT channel जो है इसको आप लोग सब्सक्राइब कर लेना, Oliveboard APP जो है इसको डाउनलोड कर लेना, वहाँ पर आपको Oliveboard APP पर मेरी पेड क्लासेस मिल जाएंगी। एंड uh, जो स्टूडेंट्स मुझसे कॉन्टीन्यूसली ये पूछ रहे थे कि मैम SBI Clerk में अगर सिर्फ जीए की तैयारी करनी है तो आपका कोई बैच है क्या, है क्या, है क्या, तो अब उसका आंसर है जी हाँ, बिल्कुल है, स्टार्ट हो चुका है आपका बैच, उसको ज्वाइन कर लीजिए आप लोग। एंड uh, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है आप लोगों के लिए कि वो बैच जो है उस पर आपको अभी SHEETAL कोड अप्लाई करने पर वो आपको 599 का मिल जाएगा। That's the lowest price जो उसका होने वाला है, ठीक है। तो अभी ऑफर चल रहा है, क्रिसमस ऑफर चल रहा है, इसकी वजह से उसको 590 यहाँ पर वो 599 में आपको मिल जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं सेशन आज का। डेली 12 पीएम पर मेरी क्लास होती है और नेक्स्ट वीक में मंडे को जो है आप लोगों के लिए मैंने सेशन रखा है specially for those who are going for RBI assistant mains, तो उनके लिए मेंस के लिए मैराथन मैंने सेशन यहाँ पर प्लान किया हुआ है। तो मंडे को आपका मैराथन सेशन है, ठीक है, तो सभी लोगों को ज्वाइन करना है।
चलो पहला क्वेश्चन आ चुका है ऑन your screen, फटाफट से सभी लोग आंसर करेंगे। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन है आपका, fifth global Ayurveda festival was inaugurated by vice president Jagdeep Dhankhar in which city of India? तो आंसर यहाँ पर क्या होगा बताओ फटाफट से सभी लोग इधर। फिफ्थ ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल जो है it was inaugurated by vice president Jagdeep Dhankhar in which city of India? तो आंसर क्या हो जाएगा? तिरुवनंतपुरम, केरला। अच्छा, मेरे जो वाईटी चैनल है ना जी ए विद sheetal ma'am, उस पर मैंने आप लोगों के लिए क्लास जो है वो I think कल रखा हुआ है, कुछ टॉप 200 एमसीक्यूज नवंबर मंथ के। तो मैं सोच रही थी कि हम लोग संडे को एक क्लास कर लेते हैं। वैसे यूजुअली मैं प्रेफर करती हूँ कि संडे को मैं ऑफ रखूँ, बट काफ़ी टाइम से कोई क्लास नहीं हुई है और मुझे टाइम भी नहीं लग पा रहा है, तो इसलिए मैंने कल का टाइम सोचा है, ठीक है। तो वो एक रिविजन हो जाएगा। अभी यहाँ पर बात कर रही हूँ fifth global Ayurveda festival was inaugurated by vice president Jagdeep Dhankhar in which city of India? Answer हो जाएगा तिरुवनंतपुरम, केरला। अब इसके अंदर आपको ज़्यादा चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है। एक से लेके पाँच दिसंबर के बीच में यहाँ पर केरला की जो तिरुवनंतपुरम है वहाँ पर ये ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल जो है वो कंडक्ट करवाया गया है और थीम है इसका emerging challenges in health care and resurgent Ayurveda. Next है आपका which country has recently test fired M five M fifty one point three long range ballistic missile. क्या इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं? यस, बिल्कुल पूछे जाते हैं। जैसे कि अभी मेंस में पूछा गया था कि आयरन डोम जो है ये कौन सी कंट्री का है। इसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं रिगार्डिंग मिसाइल्स और कोई इस टाइप का यहाँ पर डिफेंस से रिलेटेड कोई पर्टिकुलर अगर वेपन होता है किसी कंट्री ने डेवलप किया होता है, जैसे नूर सैटेलाइट है और इस टाइप की बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रांस। फ्रांस जो है उसने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है M fifty one point three long range ballistic missile. अब ये एम फिफ्टी वन जो है ये पहला ऐसा टेस्ट फायर था जिसको ग्राउंड बेस में टू थाउजेंड सिक्स के अंदर टेस्ट फायर किया गया था और फ्रांस जो है उन्होंने इसका अपग्रेडेड वर्जन निकाला है, एम फिफ्टी वन पॉइंट थ्री निकाला है और ये थ्री स्टेज का एक sea land strategic ballistic missile है जो यहाँ पर फ्रेंच नेवी सबमरीन्स की तरफ से इसको लॉन्च किया गया है। इसका पूरा जो डिज़ाइन है वो तैयार किया गया है। अब यहाँ पर ये ग्राउंड बेस में टेस्ट फायर किया था 2006 में और फिर सबमरीन से इसको टेस्ट फायर किया था। कहने का मतलब यह है कि ग्राउंड बेस मतलब आप इसको ज़मीन से भी टेस्ट फायर कर सकते हो, छोड़ सकते हो।
<coughs> और सब सबमरीन से भी आप इस मिसाइल को दाग सकते हो। सो 2010 में इसको सबमरीन के ऊपर भी इसकी टेस्ट फायरिंग की गई थी, ठीक है। इसको डेवलप किया है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये जो M fifty one point three missile है, है ना, ये 2025 तक आ जाएगी, बन के पूरा सर्विसेज के लिए तैयार हो जाएगी फ्रेंच नेवी के लिए। And it is developed by aerospace firm Ariane group which is a joint venture between Airbus and French defence group Safran. अब ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट ग्रुप है, आ, मतलब इंपॉर्टेंट थिंग है। एरियाने ग्रुप भी इंपॉर्टेंट है, अरबस और साफरान भी इंपॉर्टेंट है। आगे चल के हो सकता है मैं तुम लोगों से क्वेश्चन कर लूँ। नेक्स्ट है आपका S Venkataraman, passed away recently at the age of 92, who was he? ये एस वेंकटी रमन जिनका जो निधन है वो 92 की एज पे हो गया, ये इनमें से क्या रहे हैं? तो आंसर क्या हो जाएगा? फॉर्मर आरबीआई गवर्नर रहे हैं। अब जिन्होंने मेरे साथ में क्लासेस किए उनको मैंने ये बताया था कि 1990 से लेके 1992 के बीच में यहाँ पर ये क्या थे, ये गवर्नर थे। इस टाइम पर बहुत सारी चीज़ें थी। इस टाइम पर यहाँ पर एक तो इकोनॉमिक क्राइसिस के लिए हमने 1991 में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लेके आए थे, एलपीजी रिफॉर्म्स लेके आए थे, और दूसरा इस वक्त पर आपने 1992 पीरियड में देखा होगा हर्षद मेहता स्कैम हुआ था, है ना। तो इन्होंने यहाँ पर सेंट्रल बैंक को उस वक्त ये इनका सारा काम देख रहे थे आरबीआई का, जब कंट्री में दो क्राइसिस आए थे। एक आया था बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस, जिसकी वजह से हमें अपना गोल्ड जो है वो गिरवी रखा बहुत सारे देशों के साथ में, है ना, और एयरलिफ्ट कराना पड़ा। और उसके साथ में सिक्योरिटीज यानी कि शेयर मार्केट, कैपिटल मार्केट के अंदर जो स्कैम हुआ था which is which was triggered by the Harshad Mehta scam. तो ये दो चीज़ें बहुत बड़ी बताई जाती है इस टाइम पीरियड के अंदर। तो एस वेंकटरमन उस टाइम पर फॉर्मर आरबीआई गवर्नर थे, तो ये क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है आपका Dharmendra Pradhan has launched 37 PM Kendriya Vidyalayas and 26 PM Shri Jawahar Navodaya Vidyalayas in which state. काफी बार हम कर चुके हैं। देखो रिवीजन का ये फायदा होता है, जब आपके पास फिर क्वेश्चन आते हैं ना, फिर आपको ज्यादा सोचने का वक्त लेने की जरूरत नहीं है, आप आप क्लियर रहते हो, आपके माइंड में सारी चीजें क्लियर हैं उस पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। उड़ीसा में 37 पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय, 26 पीएम श्री जवाहर नवोदय विद्यालय, 800 गवर्नमेंट स्कूल्स उड़ीसा के अंदर, इनको यहाँ पर पीएम श्री स्कूल्स में डेवलप किया जा रहा है and more than 1600 crore rupees will come, यानी कि इसमें 1600 करोड़ रुपए लगेंगे। जो ऐसे 800 ऑलरेडी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उड़ीसा के अंदर, उनको डेवलप किया जाएगा, रीडेवलप किया जाएगा एम पीएम श्री स्कूल्स। अब मैं आपको बहुत सारी चीजें बता चुकी हूँ कि पीएम श्री स्कूल्स का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, पीएम श्री स्कीम जो है ये कब लॉन्च की गई थी, कौन से ईयर में लॉन्च की गई थी, तो एक बार फटाफट से आप लोग लिख सकते हैं क्या। प्लस ये भी बताया कि इंडिया का एक विजन है डेवलप्ड इंडिया बनना, इसको कब तक, 2047 तक, जिसके लिए यहाँ पर एजुकेशन इंडस्ट्री को भी उस लेवल का बनना पड़ेगा। ये सब लोग अग्री करते हैं इस बात से, है ना।
हाँ, तो पीएम श्री स्कीम जो है that means prime minister schools for rising India. और ये स्कूल्स फॉर राइजिंग इंडिया किसके लिए? ताकि रीडेवलप किए जा सके, एकदम अपडेटेड मॉडर्न टेक्नोलॉजी पर इनको लाया जा सके। और इसको लॉन्च किया गया था इन सितंबर 2022। इसका जिक्र हुआ था बजट के अंदर, जहां पर बोला गया था कि देयर आर टोटल की इस टाइप के 14,500 स्कूल्स को पीएम श्री स्कूल्स में यहाँ पर कन्वर्ट किया जाएगा, यानी कि चौदह, चौदह हज़ार पाँच सौ ऐसे स्कूल्स पीएम श्री स्कूल्स बनेंगे। ये बजट में बोला गया, लेकिन इसको ऑफिशियली लॉन्च कब किया गया? फिफ्थ ऑफ सितंबर 2022 में, 2022 में। नेक्स्ट है आपका Bihar governor Rajendra Vishwanath Arlekar has approved the bill raising reservation from 50% to how much percent? Answer क्या होगा? अब देखो, ये मैं तुम्हें जो करा चुकी हूँ उसके बाद में इनको दोबारा दोबारा हम जब रिवाइज कर रहे हैं तो उसका मतलब क्या है कि ये न्यूज़ ऐसी है जो हमारी पक्की हो रही है कि अगर इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो हमको सारा कुछ पता है। हमने ये भी पढ़ा था कि 50 से 65 कर दिया। अब 50 से 65 जो किया है ये इसमें कौन कौन आते हैं? इसमें आते हैं backward classes, extremely backward classes आते हैं, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब आते हैं। बैकवर्ड क्लासेस का आपको क्या बताया था? देखो जो एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस है मैंने बताया था 18 से 25 उसको रेज कर दिया गया। बैकवर्ड क्लासेस का 12 से 18 कर दिया, 12% से 18% कर दिया for backward classes, and for extremely backward classes it was increase from 18% to 25%। Schedule caste 16 to 20%, 16 से 20 कर दिया गया। और शेड्यूल ट्राइब जो है उसमें 1% था पहले, अब उसको 2% कर दिया, यानी कि ऑलमोस्ट डबल कर दिया। और पहले जो 3% रिजर्वेशन होता था विमेन का, बैकवर्ड क्लासेस की विमेन का, उसको हटा दिया गया। सो, इस तरीके से 50% से 65% यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट है आपका what is the rank of India in global unicorn rankings with a total valuation of 195.75 billion US dollar. ये क्वेश्चन मैंने इतना अच्छे से आप लोगों को कराया था, एक एक चीज इसके बारे में बताई थी, तो I hope कि आप लोग यहाँ पर करेक्ट आंसर कर सकेंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? इंडिया का रैंक था थर्ड विद 72 यूनिकॉर्न कंपनीज। अब आप लोगों के लिए बोनस क्वेश्चन आ गया है, जिन्होंने पहले की क्लासेस किया उनको आइडिया होगा पूरा, है ना, कि पहले पे कौन है, यूएस है, दूसरे पे कौन है, चाइना है, एंड तीसरे पे कौन है, इंडिया। अब फटाफट से तोते की तरह पटपट पटपट करके मुझे ये बता दो कि देखो पहले पे यूएस है कितनी कंपनीज के साथ में, इंडिया के पास में 72 कंपनीज, सेकंड रैंक पर चाइना कितनी कंपनीज के साथ में। मैंने आपको ये भी बताया था कि इंडिया से कितनी कंपनीज ज्यादा हैं चाइना की, 100 कंपनी ज्यादा हैं, इसलिए चाइना की कितनी है, 172 है, ठीक है। चाइना की कितनी है, 172 कंपनीज है, और 668 किसकी बताई थी आपको मैंने, यूएस की बताई थी, याद आया कि नहीं। फिर मैंने आपसे ये कहा था कि मुझे ये बता दो जरा कि यूएस जो है इसकी 668 कंपनीज है यूनिकॉर्न कंपनीज, तो इनका टोटल कंबाइंड वैल्यूएशन कितना है, तो आंसर क्या होगा? और मैंने ये भी बताया था ट्रिलियन रुपीज, ट्रिलियन डॉलर्स में है, कितना ट्रिलियन है, एक ट्रिलियन, दो ट्रिलियन, तो याद रखना two trillion US dollar. India का हमें पता है 195.75 ट्रिलियन नहीं बिलियन यूएस डॉलर, यानी कि ट्रिलियन से कम रह गए। और चाइना जो है उसका कितना ट्रिलियन यूएस डॉलर बताया था मैंने आप लोगों को, चाइना का कितना वैल्यूएशन बताया था, combined valuation of China in terms of global unicorn ranking. Answer करो फटाफट से। इसके अलावा भी मैंने आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें बताई थी, जैसे मैंने आपको टेक इंडस्ट्री बताया था, मैंने आपको फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री बताया था, है ना। तो जो टेक इंडस्ट्री है उसमें टोटल कितनी कंपनीज बताई थी मैंने आपको, 377, ठीक है, 377, जिनका टोटल वैल्यूएशन कितना था, 1 ट्रिलियन यूएस डॉलर या 2 ट्रिलियन यूएस डॉलर। क्या होगा करेक्ट आंसर? बहुत लेट आंसर आ रहे हैं आप लोगों के, मुझे तो लगा था यहाँ पर आप लोग बहुत जल्दी जल्दी आंसर करने लग जाओगे। What was the valuation of China's unicorn companies in global unicorn rankings? ये जो 172 कंपनीज है इनका टोटल वैल्यूएशन मैंने आपको कितना बताया था, प्लस मैंने आपको कंट्रीब्यूशन भी बताया था, if you guys remember it, contribution भी बताया था किस किस का कितना कितना कंट्रीब्यूशन है। तो इसका था 641.47 बिलियन यूएस डॉलर। चाइना का कंट्रीब्यूशन था 17% का। यूएस और इंडिया का आप लोग मुझे बताओगे, यूएस और इंडिया का कितना कंट्रीब्यूशन था? यूएस का था मैम यहाँ पर, सॉरी इंडिया का जो था वो था 5%। 72 कंपनीज 175 बिलियन यूएस डॉलर के साथ में 5% कंट्रीब्यूशन इंडिया का। और अगर बोलूं कि आधे से भी ज्यादा, यानी कि मोर देन 50%, कितना परसेंट? 52% यहाँ पर कंट्रीब्यूशन, 54% कंट्रीब्यूशन किसका था? यूएस का था। तो चाइना यहाँ पर second highest number of unicorn companies के साथ में, इसमें चाइना में आप एक तरीके से मान लीजिए कि चाइना का 641 बिलियन यूएस डॉलर है ना, इसमें 225 बिलियन यूएस डॉलर की वैल्यूएशन वाली इकलौती एक कंपनी है। क्या नाम है उसका? बाइट डांस। बाइट डांस जो कि पेरेंट कंपनी है टिकटॉक की। Highest valued company in China and it is valued at 225 billion US dollar. मतलब हमारी 72 कंपनीज, इंडिया की 72 कंपनीज का जितना भी वैल्यूएशन है उससे भी ज्यादा वैल्यूएशन इस इकलौती कंपनी का है इन चाइना। बाइट डांस का हो गया। यूएस जो है यहाँ पर उसमें number of unicorn company 668 and 3 times ज्यादा है चाइना से जिसका 172 कंपनीज है। यूएस जो है इसका 2 ट्रिलियन यूएस डॉलर का टोटल वैल्यूएशन है which is more than the 50%, यानी कि 54% of the unicorn companies. Next है आपका who has become the first women to bag the Dahan prize for Punjabi literature. तो दाहन प्राइज से D for Dahan, D for Deepti Babuta. और दीप्ति बाबूता को कितने कनेडियन डॉलर्स मिले हैं? बिकॉज ये पंजाबी लिटरेचर के लिए इस टाइप का जो अवार्ड है ये दिया जाता है in British University of Columbia, जो कहाँ पर है?
which is located in Canada, तो वो इसको यहाँ पर देते हैं। अब आपसे ये पूछा जाएगा कि कितना कैश प्राइज मिला, 25,000 कैनेडियन यूएस डॉलर, ठीक है। और इनकी शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन थी भूख इयोन सा लेंदी है, ठीक है, यानी कि हंगर ब्रीथ्स लाइक दिस। इसके अलावा दो और फाइनलिस्ट थे जिनको हरा दिया इन्होंने, लाहौर बेस्ड जमील और मोहाली बेस्ड बलजीत, इनको भी दस दस हजार कैनेडियन यूएस डॉलर यहाँ पर दिए गए हैं। अब याद रखना है दाहन प्राइज जो है Canada India educational Canada India Education Society and the University of British Columbia which is located in Canada only. So 2013 में से ये अवार्ड यहाँ पर देने लगे हैं। Which state has won the best award, best state award for inland fisheries at the Global Fisheries Conference 2023? Correct answer क्या हो जाएगा? यूपी। यूपी गवर्नमेंट जो है इनलैंड फिशरी प्लेन एरियाज के रिस्पेक्ट में इस कैटेगरी में इसको मिला है अवार्ड और ये इसने रिसीव किया है ग्लोबल फिशरीज कॉन्फ्रेंस जो न्यू दिल्ली में हुआ। अभी as of now there are total 31 projects which are implemented under the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana in UP. तो यूपी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना में टोटल इस टाइप के 31 प्रोजेक्ट्स यहाँ पर चला रहा है। तो अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है, when was Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana was launched? Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana कौन से ईयर में ये लॉन्च की गई थी? इसका एम क्या है? ब्लू इकोनॉमी सपोर्ट करने का एम है इसका, करेक्ट है कि नहीं है? ओके, सो आपको याद रखना है यहाँ पर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना PMMSY, ठीक है। तो ये जो है इस प्रॉपर पूरी इस स्कीम की वजह से क्या किया जाता है कि इंडिया को एक blue economy blue economy vision की तरफ ले जाना चाहते हैं, ठीक है। अब इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि फिश प्रोडक्शन या अदर इस टाइप का एक्वाकल्चर जो है वो प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होगा। जो फिशरमैन है उनके लिए इन्होंने बोला कि उनकी इनकम इनको डबल करनी है, ठीक है। कब तक डबल करनी है, कौन से ईयर तक डबल करनी है, तो आंसर क्या होगा? अब पीएम मत्स्य संपदा योजना सबसे पहली बार सितंबर 2020 में ये लॉन्च की गई थी और इसका ड्यूरेशन जो था वो रखा गया 2021 से लेके 2024 से 2025 तक, यानी कि अगले साल तक के लिए। इसमें fish production, productivity, quality, technology, post harvest infrastructure facilities और मार्केटिंग प्रोवाइड करना इनका काम था कि इस टाइप से हम वैल्यू चेन फिशरीज की यहाँ पर बढ़ाएंगे। तो अब बात आती है कि it is implemented by which ministry, इसको कौन सी मिनिस्ट्री इंप्लीमेंट करती है? तो आपको याद रखना है जो department of fisheries and department ministry of fisheries of animal husbandry, जो यहाँ पर ministry of fisheries Ministry of fisheries animal husbandry and dairying ministry जो है वो बेसिकली यहाँ पर उसका डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज इसको इम्प्लीमेंट कर रहा है सिंस सितंबर 2020 और इसका एम है to bring about the blue revolution in India, blue economy support करना। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि देखो इसके लिए इनिशियल इन्वेस्टमेंट या इनिशियल कॉर्पस जो है, इसके लिए इनिशियल इन्वेस्टमेंट या इनिशियल कॉर्पस जो है वो कितना रखा हुआ है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा यहाँ पर कम से कम मैम यहाँ पर बीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए। ठीक है, कितना है? बीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए इसके लिए रखा गया है, जिस तरीके से holistic fisheries development including fisherman welfare ये सब कुछ इंश्योर किया जा सके। तो इस स्कीम के बारे में सबसे पहली बार जिक्र कब हुआ था? फाइनेंशियल ईयर 2020 के यूनियन बजट के अंदर इसका जिक्र यहाँ पर हुआ था कि इसको लाया जाएगा और फिर 2020 में इसको फाइनली क्या कर दिया था, लॉन्च कर दिया गया था ब्लू इकोनॉमी बनाने के एम से। और जिसमें सबसे आगे फिश प्रोडक्शन में कौन चल रहा है, that is UP in plain areas. Which of the following has launch the investor risk reduction access platform? इनमें से किसने यहाँ पर investor risk reduction access platform launch किया है? आंसर क्या हो जाएगा? सेबी। सेबी जो है उसने ये लॉन्च किया है। अब इसके अंदर इसकी हेल्प कौन कर रहे हैं? इसका कॉन्सेप्ट और इम्प्लीमेंटेशन दोनों देख रहे हैं मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशंस, जिनको हम एमआईआई कहते हैं। मैंने आपको बताया कि जब भी मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन आएगा तो तुमको दिमाग में क्या सोचना है? दिमाग में सोचना है स्टॉक एक्सचेंजेस, डिपॉजिटरीज एंड साथ में क्या है, clearing houses. Which bank has entered into corporate tie up with HDFC Life to offer life insurance products to its customers? तो आंसर क्या हो जाएगा? एचडीएफसी लाइफ के साथ में कर्नाटक बैंक यहाँ पर साथ आया है। कर्नाटक बैंक के एमडी एंड सीईओ अभी रिसेंटली कौन अपॉइंट हुए थे? श्री कृष्णन हरिहरा शर्मा। नेक्स्ट है आपका नवंबर 2023 में Luc Frieden was sworn in as the PM of Luxembourg. What is the currency of Luxembourg? Luxembourg के नए पीएम यहाँ पर बनते हैं लूक फ्राइडन, ये भी कब? नवंबर 2023 में। तो यहाँ पर लग्जमबर्ग जो है उसकी जो करेंसी है that is euro. तो लूक फ्रीडन जो है लग्जमबर्ग के नए पीएम बनते हैं along with members of his new CSV DP government. इसमें टोटल 60 सीट्स होती है लग्जमबर्ग की पार्लियामेंट में, जिसमें इनके CSP, C, C S V and DP government एक कोलिशन गवर्नमेंट है, यानी कि गठबंधन की सरकार जो है वो गठबंधन करके इनको 35 सीट्स यहाँ पर मिल गई है। इसके अलावा आपने देखा होगा पीएम के स्पेन दोबारा से री इलेक्ट हुए कौन? पेड्रो सेंचेज। उसके अलावा स्लोवाकिया के पीएम फोर्थ टाइम बने हैं रॉबर्ट फीको। एंड कोई भी स्लो वॉक करता है ना तो मेरे लिए वो बंदा बड़ा फीका है, रोबोट टाइप का लगता है मुझे, तो स्लोवाकिया रॉबर्ट फीको। एक्वाडोर की बात करूँ डैनियल नोबोआ एक्वाडोर, तो नोबोआ से नोबिता जो है हमेशा एनीवेयर डोर मांगता रहता है, तो एक्वाडोर याद रख लेना। गैबोन जो है गैबोन से जैन ब्रीस एलुगुई, और सिंगापुर में थर्मन शानमुग रत्नम इंडियन ओरिजिन के हैं ये बेसिकली। नेक्स्ट है आपका which edition of the Indo US.
यस, अब्दुल सीसी भी री इलेक्टेड, बिल्कुल सही। अब यहाँ पर है which edition of the Indo US joint special forces exercise Vajra Prahar, Vajra Prahar युद्ध अभ्यास, रेड फ्लैग, स्पिटिंग कोबरा, इस टाइप की जो एक्सरसाइजेज होती है ये हमेशा इंडिया और यूएस के बीच में होती है। मतलब बड़े खतरनाक खतरनाक नाम है इंडिया और यूएस की एक्सरसाइज के। वज्र प्रहार, वज्र से, से प्रहार करेंगे, युद्ध का अभ्यास करेंगे, रेड फ्लैग दिखा देंगे, स्पिटिंग कोबरा, जहर उगल देगा कोबरा, तो इस टाइप के नाम जो हैं इनके बीच के हैं, ठीक है। तो फोर्टीन्थ एडिशन इस बार हुआ है। फोर्टीन्थ एडिशन मतलब कि इससे पहले ये थर्टीन टाइम्स कंडक्ट हो चुकी है ये एक्सरसाइज। तो सबसे लेजिट क्वेश्चन ये बनता है कि फिर ये बताओ कि ये एडिशन सबसे पहली बार कब कंडक्ट हुआ था इंडिया के अंदर। तो यहाँ पर याद रखना है कि इसका फर्स्ट एडिशन ही इंडिया में हुआ था। इसका फर्स्ट एडिशन इंडिया में हुआ था, कौन से ईयर में? 2010 में हुआ था। तो अब इसको यहाँ पर इसका फोर्टीन्थ एडिशन इस बार हुआ है, तो इसको लगातार हर साल ये कंडक्ट होता जा रहा है, तो इस बार इसका फोर्टीन्थ टाइम था। अगर आपसे पूछता है कि थर्टीन्थ वाला कहाँ पर हुआ, तो थर्टीन्थ वाला हुआ था ये जो वज्र प्रहार एक्सरसाइज है ये हमारे इधर एक जगह है बकलो नाम की इन हिमाचल प्रदेश, वहां पर। और फोर्टीन्थ वाला अगर पूछेगा तो फोर्टीन्थ वाला किधर हुआ? उमरोई। उमरोई जगह कहाँ पर है? मेघालय के अंदर है। तो इस बार भी इंडिया में हुआ, उमरोई मेघालय के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका बैंकिंग जीए रेवोल्यूशन बैच, आपको SHEETAL कोड अप्लाई करना है टू गेट MAXIMUM Discount. और अभी पता है क्या चल रहा है? अभी चल रहा है MAXIMUM Discount क्योंकि Christmas sale is going on guys. तो आप लोग क्रिसमस सेल का यहाँ पर फायदा उठा सकते हैं। SBI selection batch prelims and mains दोनों का एक्सेस आपको मिलता है by applying SHEETAL code. And इसके अलावा सीबीओ का सिलेक्शन बैच आप ले सकते हैं। और आ चुका है आपका SBI clerk GA score booster batch and it is trending on Oliveboard app, ठीक है। ये अभी ट्रेंडिंग है Oliveboard APP पर, बहुत सारे स्टूडेंट्स का इसके ऊपर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से ये स्टार्ट होगा, बट आप लोग अभी से इसमें एनरोल कर सकते हैं, आपको क्लासेस जो हैं वो देख पाएंगे आप। एंड सेशन uh, इसमें आपको काफ़ी सारे सेशन मिलेंगे, वन ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा क्लासेस मिलेंगी। uh, जो लाइव क्लासेस होती है वो आप कभी भी देख सकते हो वीडियो फॉर्मेट में, अगर आप लाइव नहीं देख पा रहे हो तो। एमसीक्यूज़ भी आपको मिलेंगे, two thousand plus MCQs, doubt clearing यहाँ पर होगा। लाइव क्लासेस में आप सीधा डाउट पूछ सकते हैं। ई बुक एंड पीडीएफ्स आपको यहाँ पर मिलेंगी। जीएस स्ट्रैटेजी के साथ साथ आपको मैं लिस्ट भी बताऊंगी कि इस बैच के कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको प्रायोरिटी बेसिस पे करने हैं for SBI clerk GA preparation, ठीक है। तो यहाँ पर आपको SHEETAL कोड अप्लाई करना है और because कि अभी क्रिसमस सेल चल रहा है, ठीक है, तो इस वजह से ये आपको मिल जाएगा SHEETAL कोड अप्लाई करने पर फाइव डबल नाइन का, यानी कि फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर है which state government will provide pink scooters to 1100 women beat constables under the safe city project. अब आपको क्या लगता है कि पिंक स्कूटर कौन प्रोवाइड कर रहा होगा? कल आपको याद है हमने एक पिंक टॉयलेट्स की बात की थी, कितने लोगों को याद है कि पिंक टॉयलेट्स की बात हुई थी कि पिंक टॉयलेट्स कहाँ पर बनाए जा रहे हैं? वहां पर तीन चीजें की गई थी। एक तो अर्बन एरियाज में ये लोग पिंक टॉयलेट्स बना रहे थे, दूसरा क्या कर रहे थे इन्होंने विमेन का जो रिजर्वेशन होता है, महिलाओं के लिए आरक्षण रखा था, रिजर्वेशन रखा था गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर, कितना कर दिया इन्होंने गवर्नमेंट जॉब्स में विमेन रिजर्वेशन। और तीसरा पॉइंट क्या था, तीसरा पॉइंट ये था कि आपने देखा होगा ना बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, सरकारी इस टाइप के शॉपिंग कॉम्प्लेक्स होते हैं ना जहाँ पर दुकानें वगैरह होती हैं, तो जिन लोगों को अपना खुद का कोई काम धंधा करना है तो वो इस टाइप की शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में अपनी दुकानें जो हैं वो रेंट पर ले सकते हैं या इस टाइप से उनको आ, उनकी बिडिंग या कॉन्ट्रैक्ट दिए जाते हैं। तो उसमें भी इनका रिजर्वेशन रखा गया फॉर फीमेल्स, यानी कि विमेन का रिजर्वेशन कितना कितना रखा गया। सो ये तीनों की तीनों चीजें कहाँ पर की गई हैं, त्रिपुरा के अंदर। तो त्रिशक्ति से त्रिपुरा बताया था मैंने, विमेन से रिलेटेड पिंक टॉयलेट्स कहाँ पर बनाए जाएंगे, त्रिपुरा के अंदर। त्रिपुरा के अंदर विमेन रिप्रेजेंटेशन गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर रिजर्वेशन जो है वो 33% कर दिया। और अगर कोई गवर्नमेंट शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है तो उसके अंदर विमेन को यहाँ पर 50% उनके पास में क्या होगा, राइट होगा टू क्लेम that. Next यहाँ पर आपका जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट है, ऐसे में पिंक स्कूटर, पिंक टॉयलेट होगा तो त्रिपुरा और पिंक स्कूटर होगा तो आंसर क्या हो जाएगा, यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश। ठीक है, तो 10,417 विमेन बीट कांस्टेबल्स को यहाँ पर क्या दिया गया है, पिंक स्कूटर्स दिए गए हैं। इसके अलावा 3000 पिंक बूथ भी बनाए गए हैं अक्रॉस यूपी स्टेट। तो यहाँ पर ये किया गया है, टू व्हील व्हील स्कूटर्स जो हैं वो दिए गए हैं 1100 विमेन बीट कांस्टेबल को, 17 म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस में एंड गौतम बुद्ध नगर, जीवी नगर, नोएडा उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट ये आपका हुआ has inaugurated the 26th energy technology meet at Bharat Mandapam New Delhi. Good afternoon Anil, how are you? <laughs> मुझे लगता है कि ये 18 से लेके 24 नवंबर वाली तो जा ही नहीं पाएगी। चलो आज इमीडिएट बेसिस पे भेजूंगी मैं। हाँ जी बिल्कुल नबानिता, बिल्कुल बिल्कुल। जिनके पास में बैंकिंग जीए रेवोल्यूशन बैच है या बैंकिंग सुपर एलीट बैच है उनको स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, उनका ऑलरेडी यहाँ पर बेस्ट सारा कुछ हो रहा है। जीए के लिए जिनके पास में बैंकिंग सुपर एलीट है उनका सब कवर हो जाएगा, और जिनके पास में बैंकिंग सुपर एलीट है उनको तो SBI Clerk का जो पीडीएफ लाइव प्रैक्टिस बैच है, which is a premium batch, जो SBI clerk live practice batch है, पीडीएफ लाइव प्रैक्टिस बैच है, that is the premium batch guys. अगर किसी को वो लेना है, अभी डिस्काउंट चल रहा है, ले लो। उसका कंटेंट बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, मतलब उसमें आपको मॉक पेपर्स भी मिलेंगे, मॉक पेपर्स भी डाउनलोडेबल होंगे एंड Oliveboard का जो मॉक का कंटेंट है ना, वो कंटेंट आपको उसमें मिलने वाला है, मतलब हाई लेवल कंटेंट हम लोग उसके अंदर आपको पढ़ाएंगे, वो क्लासेस भी होंगी। तो ऐसा नहीं है कि यूजुअली क्या होता था कि जो आपका कंटेंट होता था मॉक का वो कहीं ना कहीं मिस हो जाता था। बहुत कम स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो मॉक एनालिसिस अच्छे से करते हैं, उनको एक एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ते हैं और उससे रिलेटेड और क्वेश्चंस लगाते हैं। वो तो हो ही नहीं पाता है कि मॉक में कोई क्वेश्चन मिला और उस जैसे और क्वेश्चंस मिल जाएं, है ना, प्रैक्टिस करने के लिए, ये नहीं हो पाता। अब ये इस बैच के अंदर होगा, ठीक है। SBI clerk पीडीएफ बैच जो है, PDF live practice batch, SBI clerk PDF live practice batch है, तो उस पर SHEETAL कोड अप्लाई करना, MAXIMUM Discount मिल जाएगा। जिसने बैंकिंग सुपर इलीट ले रखा है उसको एक्सेस मिल जाएगा। तुम लोग चेक करना, तुम्हारे पास में एक्सेस होगा बैंकिंग सुपर इलीट वालों के पास में। और अभी सुपर इलीट पर भी आपका काफी अच्छा ऑफर चल रहा है, तो आप चाहो तो SBI Clerk का सिर्फ जीए लेने की बजाय आप बैंकिंग सुपर इलीट ले लो। वो आपको अगर मान लीजिए छः महीने की वैलिडिटी का मिलेगा ना तो बहुत सस्ता पड़ता है। उसमें मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे, उसमें आपको सारे कोर्सेज भी मिल जाएंगे, मेरे सारे इंडिविजुअल कोर्सेज सब कुछ मिल जाएगा। तो आपको अलग अलग परचेज करने की ज़रूरत नहीं है। और काफ़ी महीने तक स्ट्रेस फ्री, अपना बैठ के तैयारी करो, छः महीने अपना अच्छे से मॉक दो, तैयारी करो और सिलेक्शन लो। Who has inaugurated the 26th Energy Technology Meet Bharat Mandapam New Delhi में? तो आंसर क्या होगा? हरदीप सिंह पुरी जी। अब यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ये देख रहे हो नीचे, India has exceeded its biofuel blending targets which are an important component for a country's green energy policy. तो आपको मुझे पूछ बताना है यहाँ पर, India has exceeded its biofuel blending targets and it has now achieved how much percent biofuel blending, मतलब टारगेट क्या है और इसने अचीव कितना कर लिया है। This is also important, right? हाँ जी।
देखो एम है हमारा 20% बायोफ्यूल ब्लेंडिंग का, ठीक है, बायोफ्यूल ब्लेंडिंग का which was originally set for 2030। इसको पहले रखा था 2030 तक 20% हमको यहाँ पर अचीव करना है, लेकिन it has been pushed back to 2025, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे बायोफ्यूल ब्लेंडिंग टारगेट्स हैं उसको हमने 5 महीने पहले ही यहाँ पर अचीव कर लिया, यानी कि India has achieve the target of ten percent, ten percent ethanol blending जो है वो यहाँ पर कर चुके हैं। दूसरी चीज क्या है हमारी कि जो इंडिया है वो एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम चला रहा है जिसमें 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग जो है उसके लिए टारगेट कौन सा ईयर रखा गया है कि हम तब तक अचीव कर लेंगे। अब मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा चीजें बताने वाली हूँ, गौर से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, कोई भी क्लास से जाएगा नहीं अभी, ठीक है। गुड आफ्टरनून नरुतु, बस आईबीपीएस पीओ इंटरव्यू का ठीक है, ठीक है ना बाने तो अरे पॉजिटिव सोचते हैं यार, नेगेटिव नहीं सोचते। अब क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है अनिल, मैं बिल्कुल कर दूंगी ये। अब क्वेश्चन आ रहा है इंपॉर्टेंट, ऐसा इंपॉर्टेंट जिससे क्वेश्चन आता है तो तुम लोग बोलते हो मैम स्टैटिक है ये, तो स्टैटिक पूछ लिया। अभी हरदीप सिंह पुरी जी ने अभी कुछ एक दो महीने पहले की बात है, उन्होंने बोला कि इंडिया के अंदर जो राइजिंग एनर्जी डिमांड है उसमें इंडिया का रोल वर्ल्ड के अंदर, वर्ल्ड के कौन से लार्जेस्ट ऑयल कंज्यूमर बोले जाते हैं, हम कौन से नंबर पे आते हैं। इंडिया जो है लार्जेस्ट ऑयल कंज्यूमर के अंदर हम कौन से माने जाते हैं, largest, second largest, third largest या फिर फोर्थ लार्जेस्ट। फिर बात करती हूँ in case of LPG consumer. LPG consumer के बारे में अगर बोलेगा तो हम कौन से नंबर पे आते हैं, ठीक है। अगर बोलता है एलएनजी यानी कि liquid natural gas importer, import कराते हैं, ये भी हम कंज्यूम करते हैं, कौन से नंबर के हैं, largest, second largest, third largest या फिर फोर्थ लार्जेस्ट। फिर आता है रिफाइनर, कौन से नंबर के हम रिफाइनर हैं, कौन से नंबर की हमारी ऑटोमोबाइल मार्केट है। देखो जब हम बात कर रहे हैं ना इस टाइप के ऑयल्स की, क्रूड ऑयल्स की, एलपीजी, एलएनजी, तो हमारी ऑटोमोबाइल के अंदर भी तो बहुत ज्यादा यहाँ पर यूज होता है। तो अब सबसे पहले बात हो रही है largest, third largest oil consumer in the world कहलाता है इंडिया।
फिर इसके अलावा एलपीजी कंज्यूमर की अगर मैं बात करूं तो हम बोले जाते हैं थर्ड लार्जेस्ट एलपीजी कंज्यूमर, है ना, जो आपके एलपीजी सिलेंडर्स वगैरह है ना, तो हम third largest in the world हैं। एलएनजी इंपोर्टर्स की बात करेंगे तो हम हैं फोर्थ लार्जेस्ट। और अगर बोलता है रिफाइनर कौन से नंबर के हैं, fourth largest refiner in the world. And automobile हमारी चौथे नंबर पे आती है, fourth largest automobile market in the world किसकी है, that is India की। और इन्होंने ये भी हाईलाइट किया कि इंडिया जो है वो total 25% of global energy demand growth यहाँ पर कंट्रीब्यूट करने वाला है। यानी कि जितनी भी पूरे विश्व भर में एनर्जी की डिमांड है और जो ग्रोथ हो रही है उसकी, उसमें 25% किसकी तरफ से होगा, इंडिया का होगा in the next two decades, in the next 20 years के अंदर, ठीक है, नेक्स्ट 20 इयर्स के अंदर। और बायोफ्यूल अलायंस आपको पता है, ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस इंडिया ने यहाँ पर क्या किया है, शुरू किया है। तो बायोफ्यूल अलायंस के लॉन्च के बाद में it is expected to boost the global biofuel market जो है from 92 billion to how much billion, 92 billion US dollar से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस आ चुका है तो ये बढ़कर हो जाएगी 200 बिलियन यूएस डॉलर की मार्केट। कौन सी market? Global biofuel market, global biofuel market, ठीक है। अब 20% ब्लेंडिंग जैसे ही हम लोग अचीव कर लेंगे तो आपको पता है ना 20% बायो, बायोफ्यूल ब्लेंडिंग अगर होगा तो 20% हम यहाँ पर सेव भी कर रहे होंगे। इंडिया जो है उसने अचीव किया है 10%, 10% biofuel target, 10% biofuel blending targets and we are actually 6 month ahead of the scheduled target जो रखा गया था। शेड्यूल्ड टारगेट कब रखा गया था? यहाँ पर नवंबर 2022 में शेड्यूल किया गया था, उससे भी 5 महीने पहले हमने इसको अचीव कर लिया था 10% बायोफ्यूल ब्लेंडिंग टारगेट को। और हमने यहाँ पर क्या कर दिया है, अपना जो ग्रोथ रेट है उसको बढ़ा दिया है, जिससे हम कह रहे हैं कि 20% बायोफ्यूल ब्लेंडिंग जो है वो टारगेट हम अचीव कर लेंगे जो हमने पहले 2030 के लिए रखा हुआ था। अब हमने कहा है कि 2025 तक ही हम इसको अचीव कर लेंगे and we are ahead of the other nations as well. Next है आपका which city has set to become India's first wetland city. क्या होगा correct answer? Hello Sundara, how are you? कल आएगा रोहित।
हाय आतिश, नमस्ते आदर्श। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा यहाँ पर उदयपुर। उदयपुर जो है सिटी ऑफ लेक्स, इसको बनाया गया है फर्स्ट वेटलैंड सिटी। अगर मैं बोलूँ इंडिया की फर्स्ट सोलर सिटी कौन सी बनी, और दूसरा क्वेश्चन यूपी की फर्स्ट सोलर सिटी कौन सी बन रही है, दो क्वेश्चन आ गए। अब काफी लोगों ने जब मैंने लिखा ना फर्स्ट सोलर सिटी तो उनके दिमाग में घूम गया कि अरे ये तो अयोध्या है, बट नहीं, अयोध्या जो है यूपी की फर्स्ट सोलर सिटी बन रही है, इंडिया की फर्स्ट सोलर सिटी बताओ। दोनों क्वेश्चन में there is difference. Very nice. India की first solar city that is Sanchi और यूपी की first solar city that is Udaipur. Sanchi is in Madhya Pradesh, Sanchi MP, Ayodhya UP के अंदर। नेक्स्ट है आपका which Indian company has been recognized as one of the world's best employers 2023 in the Forbes World Best Employer List of 2023? Correct answer क्या हो जाएगा? NTPC Limited has been recognized as one of the best world best employers और 700 कंपनीज में से इसका रैंक 261, इकलौती सरकारी कंपनी जो इसमें फीचर हुई। नेक्स्ट है आपके national president of Indo American chamber of commerce, इनमें से किसको अपॉइंट किया गया है? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पंकज बोरा। पंकज बोरा जो है उनको यहाँ पर Indian American chamber of commerce का नेशनल प्रेसिडेंट यहाँ पर अपॉइंट किया गया है। Indian American chamber of commerce जो है इसके 14 ऑफिसेज इंडिया में है एंड 27 पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन इसकी यूएस के अंदर है। नेक्स्ट है आपका Vijay Kurian has been appointed as the non executive part time chairman of which bank recently. अभी रिसेंटली कौन से बैंक के non executive part time chairman Vijay Kurian बने हैं? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? South Indian bank. और कब तक रहेंगे? 2026 तक रहेंगे। किसकी जगह पर आए हैं? सलीम गंगाधरन की जगह पर आए हैं। नेक्स्ट है आपका which state government will give the status of government employees to teachers via test. इन्होंने कहा है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज, बहुत तरीके के गवर्नमेंट एम्प्लॉयज होते हैं, लेकिन क्या हर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय कोई टीचर होता है? Obviously not. लेकिन ये कह रहे हैं कि अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो यहाँ पर पंचायत लेवल या अर्बन लोकल बॉडी लेवल पर कोई भी इस टाइप का गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है as a state government employee, उनको यहाँ पर ये कह रहे हैं कि ये टीचर्स का दर्जा दे सकते हैं, स्टेटस ऑफ गवर्नमेंट टीचर दे सकते हैं यहाँ पर, अगर वो टेस्ट क्लियर करते हैं तो। इन्होंने बोला कि ये जो ड्राफ्ट रूल्स हैं उन्होंने क्राइटेरिया बताया कि seniority and promotion of specialist teacher, seniority list for them will be maintained separately subject wise. Primary के लिए अलग, middle, secondary and senior secondary के लिए अलग अलग रहेगा डिस्ट्रिक्ट लेवल पर। बेसिक सैलरी 25,000 से 32,000 के बीच में होंगी एंड उसके अलावा आपको DA, H R A, medical allowance, city transport allowance, ये अलग मिलेंगे, है ना। तो 40-45 तक तो आराम से बनी जाएगी सैलरी। नेक्स्ट है आपका prime minister Narendra Modi has inaugurated which edition of the International Olympic Committee session at the Jio World Centre in Mumbai. Correct answer होगा वन फोर्टी फर्स्ट। तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है one forty first International Olympic Committee session at the Jio World Centre in Mumbai. और इससे पहले भी दिल्ली में हुआ है, इंडिया में हुआ है, एटी सिक्स्थ सेशन हुआ था, वो हुआ था न्यू दिल्ली में, कब? 1983 में, जब वर्ल्ड कप जीता इन्होंने। और उसके बाद में 86 के बाद में अब हम इंडिया जो है कौन सा कंडक्ट करा रहा है, वन फोर्टी फर्स्ट, लेकिन इस बार कहाँ पर हो रहा है, मुंबई में। नेक्स्ट है आपका fifth and concluding event of women and water dialogue series organise in which city. Answer क्या हो जाएगा, प्रयागराज यूपी के अंदर women and water dialogue series का फिफ्थ एडिशन जो है वो कराया गया। इससे पहले चार इवेंट्स और हो चुके हैं, वाराणसी, कानपुर, न्यू दिल्ली और ऋषिकेश के अंदर। नेक्स्ट है आपका नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस ने डेटा रिलीज किया, इंडिया का रिटेल इन्फ्लेशन सितंबर 2023 में कितना बताया। अब हम देखो जुलाई से शुरू हो जाएंगे, जुलाई 2023 में ऑल टाइम हाई गया 2023 का कितना था, 7.44% था। फिर अगस्त के अंदर कितना हो गया, इसमें थोड़ा सा मैम गिरावट आया और ये 6.83% हो गया, लेकिन अगेन ये टॉलरेंस लिमिट से ऊपर था। टॉलरेंस लिमिट कितनी है, 6% है ना। फिर सितंबर आता है, फिर उसके बाद में अक्टूबर आया, फिर उसके बाद में नवंबर मंथ का डेटा आया। अब मुझे ये बताओ सितंबर मंथ में कितना बताया गया, 5.02%। सितंबर मंथ में टॉलरेंस लिमिट से नीचे आ गया 5.02%, और अक्टूबर में तो और भी नीचे चला गया मैम, कितना चला गया, 4.87%। लेकिन पता नहीं मैम नवंबर में क्या हुआ, नवंबर में वापस से बढ़ गया और बढ़कर कितना हो गया, 5.55%। अब एक बात बताओ 5.55% कितना नज़दीक है 6% के? मैम हम कहते हैं कि 5.5 से ऊपर कुछ भी चला जाएगा तो वो 6 के ज़्यादा करीब है, ना कि 5 के। तो ये तो यहाँ पर 5.55% है, तो ऑब्वियस सी बात है कि राउंड ऑफ करते हैं तो कई बार हम इसको 6 भी बोल देते हैं, है ना। तो ये थोड़ा सा एक कॉशियस यहाँ पर रहना पड़ेगा आरबीआई को, क्योंकि ये नियर अबाउट हो सकता है कि 6 तक पहुंच जाए। तो ये पूरा सीक्वेंस रहा ऑफ सीपीआई रिटेल इन्फ्लेशन। अब आप लोगों से एक बड़ा ही जेन्युइन सा क्वेश्चन है कि ये जो हमारे देश में सीपीआई इन्फ्लेशन है, या जिसको हम consumer based index, consumer price based index बोलते हैं, या सीपीआई इन्फ्लेशन कहते हैं, रिटेल इन्फ्लेशन इसको कहते हैं, तो इसको मेजर कौन करता है? आंसर करो क्या होगा, इसको मेजर कौन करता है, कौन कैलकुलेट करता है इसको? अब आता है इधर, who has been appointed as the executive director of RBI recently. अभी इनमें से किसको आरबीआई का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाया गया? मनी मुनीश कपूर को। अच्छा, इसके अलावा भी और कोई एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बना है क्या? अभी रिसेंटली बात करूं मैं as of December 2023, who has been appointed as the executive director of RBI?
एक नवंबर में, एक नवंबर को आई थिंक नवंबर 2023 में मनोरंजन मिश्रा को भी क्या बनाया गया था, न्यू एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाया गया था। मुनीश कपूर को बनाया गया था अक्टूबर 2023 में। नवंबर 2023 में किसको इन्होंने कहा कि यार मुनीश कपूर तो ठीक है, लेकिन नाम कपूर होने से मनोरंजन होगा ये तो कोई बात नहीं है, तो हमारा मनोरंजन नहीं हो रहा है तो मनोरंजन मिश्रा जी को बुला लें। एग्जीक्यूटिव, नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर इनको बनाया गया। नेक्स्ट है आपका Jon Fosse has been awarded the 2023 Nobel Prize in Literature for his innovative plays and prose which give voice to the unsayable. He is from which country? Jon Fosse जो है इनको लिटरेचर का इस बार नोबेल प्राइज मिला है एंड यहाँ पर ये कौन सी कंट्री से हैं? नॉर्वे से हैं। अब बात आती है कि जो ये नोबेल प्राइज इन लिटरेचर है ये कौन सा इंस्टीट्यूट या कौन सी देश की गवर्नमेंट देती है, तो ये स्वीडन गवर्नमेंट देती है, जिसमें स्टॉकहोम स्वीडन के अंदर स्वीडिश अकेडमी है वो बेसिकली अवार्ड देती है और इसमें मिलते हैं 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनोर। क्रोनोर क्या होते हैं, इनके स्वीडन की करेंसी है, तो वो इनको मिलते हैं 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनोर मिलते हैं। देखो यूजुअली क्या होता है कि नोबेल प्राइज जो है ये आपकी स्वीडिश अकेडमी दे, देती है ऑलमोस्ट सभी फील्ड में, ऑल फील्ड्स में, लेकिन except one field that is peace prize. Peace की फील्ड में कौन देती है? नॉर्वे गवर्नमेंट देती है। पीस के फील्ड में कौन देती है? नॉर्वे गवर्नमेंट यहाँ पर अवार्ड देती है। Who has been awarded the Nobel Peace Prize for 2023? Answer क्या हो जाएगा? नरगिस मोहम्मदी। नरगिस मोहम्मदी जो है ये कहाँ से हैं? ईरान से हैं। अब इसके पहले ही शब्द में मैंने क्या लिखा हुआ है, फर्स्ट स्टेटमेंट में लिखा हुआ है नॉर्वेयन नोबल कमेटी। यही तो बोला था मैंने आपको कि कौन सी देश की सरकार देती है, नॉर्वे की सरकार की तरफ से कौन? नॉर्वेयन नोबल कमेटी जो है उन्होंने नोबल पीस प्राइज दिया। अब मैंने स्टूडेंट्स को ये करवाया था पहले भी, मेंस से पहले, लेकिन जब स्टूडेंट्स का मेंस आता है तो स्टूडेंट्स इसका आंसर कर ही नहीं पाते हैं। कुछ स्टूडेंट्स कर देते हैं जिन्होंने इस पे ध्यान दिया था जब मैंने बताया था, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ने ध्यान ही नहीं दिया। उन्होंने एक ही जगह ध्यान दिया कि नरगिस मोहम्मदी को मिला है जो ईरान से हैं, लेकिन ये पहला जो तीन शब्द हैं इस पे ध्यान ही नहीं दिया। तो फिर क्या हुआ, फिर मैंने वीकली करंट अफेयर्स में भी इसको पढ़ाया था, मंथली करंट अफेयर्स में भी पढ़ाया था, लेकिन उसके बाद में भी स्टूडेंट्स जब इसको आंसर नहीं कर पाए तो फिर गलती किसकी? गलती टीचर की या गलती स्टूडेंट की या गलती ढंग से ना पढ़ने की? ढंग से ना पढ़ने मतलब कि जब आप कोई चीज़ पढ़ रहे हो तो एटलीस्ट ऑब्जर्वेशन तो रखना चाहिए ना कि अच्छा वो तो स्वीडिश सरकार दे रही है और ये नॉर्वे की नोबल कमेटी दे रही है। So it is important, yes it is important. Narges Mohammadi तेरह टाइम अरेस्ट हो चुकी हैं, पांच बार कन्विक्ट हो चुकी हैं, इनको जेल भेजा गया है और टोटल थर्टी वन ईयर्स की यहाँ पर जो ये सेंटेंस है वो जेल में काट के आई है अपनी सज़ा।
एंड सितंबर 2022 में एक मासा जीना अमीनी जो है वो was killed while in the custody of the Iranian morality police, और इसकी वजह से एक लार्ज पॉलिटिकल डेमोन्स्ट्रेशन ईरान की uh, जो रिजीम है उसके खिलाफ शुरू हुआ था। It came to in power in 1979। तो तब से यहाँ पर ये बहुत सारी एक्टिविटीज़ करती आई है नरगिस मोहम्मदी। नेक्स्ट है आपका defence minister Rajnath Singh has launched the navy's updated indigenous programme Swavalamban 2.0 in which city, है ना, यही बोला था ना मैंने एग्जैक्ट एग्जैक्ट कि नॉर्वे देती है पीस प्राइज। बस थोड़ा सा यह है कि मैं तो हमेशा यही बोलती हूँ कि अगर पढ़ रहे हो तो जेन्युइनली पढ़ो, थोड़ा ऑब्जर्व करो। ऑब्जर्व मतलब कि जब तुम लोग मूवी देखते हो तो मूवी में उनके एक एक डायलॉग को ऑब्जर्व करते हो कि ये डायलॉग अच्छा था, यहाँ पर उसकी एक्टिंग अच्छी नहीं थी, यहाँ पर अनन्या पांडे ने ओवर एक्टिंग ज़्यादा कर दी, ओ वो तो मैम पूरी मूवी में कर रखी थी। तो जब इतना ध्यान से गौर से आप लोग वेब सीरीज देखते हो, आप लोग रील्स देखते हो, शॉर्ट्स देखते हो कि तुमको रटे रहते हैं रील्स और शॉर्ट्स, तो ऐसे में जब पढ़ते हो तो लाइटली क्यों, तो उसको भी जानने की कोशिश करो। एक हर इंसान के अंदर एक क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा होती है, उस क्यूरियोसिटी और जिज्ञासा को जगाने की देर है, फिर तुम्हें कभी भी ना जीए पढ़ते वक्त तो दिक्कत नहीं आएगी। जब भी कुछ पढ़ रहे हो उसको बड़ा इंटरेस्टिंग ऐसे गॉसिप समझ के पढ़ो कि गॉसिप, तुम्हें गॉसिप मिल रही है उस न्यूज़ से। गॉसिप ये है कि राजनाथ सिंह जो है उन्होंने नेवी का एक updated indigenous programme, indigenous programme मतलब स्वनिर्मित, जहां पर हम लोग आत्मनिर्भरता पर फोकस कर रहे हैं, खुद ही सब बनाएंगे, डिजाइन करेंगे, मैन्युफैक्चर करेंगे। नाम क्या था इस प्रोग्राम का? स्वावलंबन 2.0, न्यू दिल्ली में लॉन्च किया। और इन्होंने इस टाइम पर फिफ्थ पॉजिटिव इंडिजिनेशन लिस्ट निकाली। लिस्ट वो थी जिसमें स्वनिर्मित चीजें थी। ऐसी कितनी चीजें, कितने आइटम थे? 98 आइटम्स थे यहाँ पर। तो आर्म्ड फोर्सेस यहाँ पर इंडिजिनेशन कर रहे हैं और 98 आइटम्स जो इन लिस्ट में डाले गए थे वो बहुत इंपॉर्टेंट है डिफेंस सेक्टर के अंदर सेल्फ रिलायंस क्रिएट करने के लिए। इन्होंने यहाँ पर 76 challenges for the industry under the 10th defence India startup, कि मैम 10वें नंबर का डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंजेस के अंदर ऐसे टोटल 76 चैलेंजेस इन्होंने गिनवा दिए। और डिस 10 prime of innovations for defence भी इधर चल रहा था। Which state government has recently issued a notifications for providing 35% reservation for women in recruitment? सिर्फ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हटा दे, बाकी जितने भी गवर्नमेंट जॉब्स हैं, जितने भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, उन सभी में 33 सब जगह मिलता है, सेंट्रल लेवल पर मिलता है। ये कह रहे हैं हम 35 देंगे। कौन बोल रहा है? मध्य प्रदेश बोल रहा है, है ना। इनके जो 1997 के रूल्स हैं उनमें इन्होंने चेंज किया है कि जो भी वैकेंसीज पुलिस या अदर गवर्नमेंट जॉब्स में निकलेगी एक्सेप्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उसमें 35% है। Which state government has announced 10% reservation for economically weaker section in judicial services and state-run law colleges and university? तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए इन्होंने कहा कि जो जज वगैरह के, जो जज होते हैं और इस टाइप के जो लॉ कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ होते हैं उसमें ई डब्ल्यू एस क्वाटा जो है वो 10% का दिया जाएगा। क्योंकि जो यहाँ पर बिहार है, बिहार के अंदर एक्सट्रीमली बैकवर्ड कम्युनिटी सबसे ज़्यादा कितना बताया गया, 36.01% है पॉपुलेशन, और बैकवर्ड क्लासेस यहाँ पर कितने परसेंट है, 27.12% है। अभी इसके बारे में बताया था जो बिहार का सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सर्वे हुआ था ना उसमें। As per the recent monetary policy committee announcement, देखो रीसेंट अक्टूबर में नहीं हुई है, रीसेंट अभी हुई है दिसंबर 2023 में। लेकिन एक चीज़ बताओ ना, तो इसमें कोई चेंज किया गया ना इसमें कोई चेंज किया गया, पॉलिसी रेट वही सेम है। तो अगर आपसे रेपो रेट पूछ रहा है तो सेम है, सब सेम है। लास्ट टाइम फरवरी 2023 में बदला था, उसके बाद से बदला ही नहीं है, तब से यही है। तब फरवरी 2023 में क्या हुआ था कि 6.25 से बढ़ाकर रेपो रेट को 6.5 किया था। अब क्या है, तब से अब तक 6.5% है। एसडीएफ पूछेगा, रेपो रेट हो गया ना, रेपो रेट कितना है, 6.5 ही है, अनचेंज रखा गया है। एसडीएफ 6.25% रखा गया है। एमएसएफ बैंक रेट 6.75% रखे गए हैं, ठीक है, और बाकी तो सब सेम है ही पहले जैसा। नेक्स्ट है यहाँ पर Outlook Group has launch highly anticipated retirement planning 40 after 40। किस बैंक के साथ में मिलके आउटलुक ग्रुप शुरू कर रहा है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, है ना। तो उन्होंने कहा हाँ आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को कि हाँ फर्स्ट यही करो, पहले यही करो, तुम पहले ये कर लो। Outlook Money 40 after 40 Outlook Group और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का यहाँ पर जॉइंट वेंचर है, इस टाइप का रिटायरमेंट प्लान है बेसिकली। पीएम मोदी जी ने यहाँ पर मल्टीपल प्रोजेक्ट्स जिनका जो वर्थ था टोटल वो 5000 करोड़ रुपीस था। युवे का बोल रही है मैम आईबीपीएस पीओ का रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है? आ जाएगा, डोंट वरी, आएगा। अभी मैंने आपको बता रखा है कि मोस्ट प्रोबेबली कल या फिर एक दो दिन ऊपर नीचे लगेंगे, बट अब तक तो आ जाना चाहिए था। वैसे मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से मुझे लगा था कि 16 से लेकर ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर के बीच में आ जाना चाहिए, तो आज ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर है। आ, देखते हैं अब आ जाता है, कल आता है या परसों आता है। तुम्हें क्रिसमस गिफ्ट देते हैं ये लोग, क्या करते हैं देखते हैं अब हम लोग बैठ के आराम से। क्या होगा करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर हो जाएगा राजस्थान। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने मल्टीपल प्रोजेक्ट्स जिनका वर्थ था 5000 करोड़ रुपीस का राजस्थान में क्या किया है, लॉन्च किया है। यहाँ पर एम्स सेंटर डेवलप कर रहे हैं 350 करोड़ रुपीस का, जिसमें 350 बेड का ट्रॉमा सेंटर और क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक बनाया जाएगा एम्स जोधपुर के अंदर, अंडर द प्रधानमंत्री Bharat health Ayushman Bharat health infrastructure mission. Next है आपका India and which country signed MOU on green hydrogen supply chain and cooperation on power grid interconnection. तो मैं एक चीज बता दूं, एनर्जी ट्रांजिशन है ना, energy security, green hydrogen, green ammonia, Anything related to energy, green hydrogen, ये इंडिया और सऊदी अरेबिया कर रहे हैं। इंडिया और सऊदी अरेबिया ने भर भर कर रिन्यूएबल एनर्जी से related energy security, energy corporation, electrical interconnection, exchange of electricity during peak times and emergency, ये दोनों कंट्रीज कह रही है हम इन सब में कॉपरेट करेंगे एक दूसरे के साथ में। नेक्स्ट है आपका which of the following has secured 810 megawatt solar photovoltaic project capacity from Rajasthan Rajya Vidyut Nigam limited. Answer क्या होगा? Neyveli lignite corporation India. अब मैं कर रही हूँ स्पीड अप, हमारे पास में है 15 मिनट। अब मैं क्वेश्चन रीड नहीं करूंगी, मैं आपको 2 सेकंड दूंगी आंसर करने के लिए। जैसे ही क्वेश्चन दिखे वैसे आंसर आना चाहिए तुरंत आप लोगों का। चलो आंसर करो। Correct answer Rajasthan. Rajasthan ने यहाँ पर बिहार के बाद में राजस्थान ने socio economic status of different section of society का किया है अपने स्टेट के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर हैदराबाद तेलंगाना के अंदर 23 किलोमीटर लंबा साइकिल ट्रैक जो है सोलर रूफ के साथ में लाया गया है, जिससे यहाँ पर ये क्या करेगा, 32,000 स्ट्रीट लाइट्स को पावर करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी देने के लिए, 800 किलोमीटर सिटी की स्ट्रीट्स को इलेक्ट्रिसिटी देने के लिए इनफ इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकता है 16 मेगावाट तक की। और 16 megawatt solar power generating track जो है, this is the second in the world after South Korea solar rooftop cover track. इससे पहले बस साउथ कोरिया में इस टाइप का इतना लंबा ट्रैक आया। नेक्स्ट है आपका which country has been elected. Answer करो यहाँ पर क्या होगा। हेलो आकांक्षा, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इंडिया। इंडिया जो है उसको प्रेसिडेंट बनाया गया है Asia Pacific Institute for Broadcasting Development general conference का, वो भी थर्ड सक्सेसिव टर्म के लिए, लगातार तीसरे साल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर करो फटाफट से। Times up. Correct answer Goa. यहाँ पर पहला ऐसा एडिशन हुआ है women entrepreneurship platform NITI Aayog state workshop series का, एनेबलिंग वुमेन लेड डेवलपमेंट, कहाँ पर? गोवा के अंदर, जिसमें 500 से ज्यादा women related self help group and other participants ने पार्टिसिपेट किया। Which of the following has commissioned a mega warehouse facility in Delhi for storing? Answer करो यहाँ पर क्या होगा। Correct answer is Air India. Air is India जो है उसने एक मेगा वेयर हाउस फैसिलिटी दिल्ली के अंदर बनाया है, जहां पर वो इस टाइप के 10 लाख से ज्यादा इंजीनियरिंग स्पेयर्स जो है एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस के लिए स्टोर करने वाले हैं। Next question, correct answer UP. UP जो है उसने डिक्लेयर किया है कि गैंगेटिक डॉल्फिन जो है वो अपने स्टेट का एक्वेटिक एनिमल का दर्जा उनको दे रहे हैं। नेक्स्ट है आपका इंडिया और किस कंट्री ने साइन किया है 5 ईयर रोड मैप।
करेक्ट आंसर हो जाएगा तंजानिया। इंडिया एंड तंजानिया ने पाँच साल का रोड मैप डिफेंस कॉपरेशन पर यहाँ पर साइन किया है। इसके अलावा दोनों कंट्रीज ने सिक्स एग्रीमेंट साइन किए हैं डिजिटल डोमेन पर, कल्चर पर, स्पोर्ट्स पर, maritime industries, wide shipping information sharing और डिफेंस सेक्टर में। वाइड शिपिंग इंफॉर्मेशन शेयरिंग क्या होता है? जब भी कोई जहाज जाए किसी देश से तो उसके बारे में पहले से इन्फॉर्म कर दिया जाए दूसरे देश को, ताकि यहाँ पर वो उसके अकॉर्डिंग काम कर सके। इस क्लास के पीडीएफ के लिए आपको ज्वाइन करना है sheetal शर्मा मैम ऑफिशियल। यहाँ पर आपको क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। और इधर जो है वो 51 के से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, तो आप यहाँ पर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। 51,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स इधर हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जितेंद्र सिंह जो है उन्होंने tenth India Sweden innovation day मनाया। इस बार इंडिया और स्वीडन जो है ये अपने डिप्लोमेटिक टाइज का कितना Uh, कौन से ईयर का एनिवर्सरी मना रहे हैं? Seventy five anniversary, seventy fifth anniversary of diplomatic relations और Sweden India joint declaration on innovation partnership की फिफ्थ एनिवर्सरी पाँच साल सेलिब्रेट कर रहे हैं। नेक्स्ट आंसर करो। Good afternoon day dreamer, how are you? बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या होगा? Ministry of social justice and empowerment ने लॉन्च किया है scheme for residential education for students in high schools in targeted areas, जहां पर ऐसी स्टूडेंट्स का comprehensive development, socio economic upliftment किया जाएगा। Who has been chaired the review meeting on left wing extremism in New Delhi? Correct answer हो जाएगा अमित शाह। अमित शाह जो है वो यहाँ पर एक रिव्यू मीटिंग करने वाले हैं लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म यानी कि L W E affected states के अंदर, और न्यू दिल्ली में इन्होंने ये मीटिंग जो है अटेंड किया। International Olympic Committee with the Olympic Museum has aligned with which foundation to build on the success of the Olympic Values Education Program in India? Correct answer हो जाएगा रिलायंस फाउंडेशन। तो यहाँ पर इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी और ओलंपिक म्यूजियम दोनों साथ में मिलके प्लस रिलायंस फाउंडेशन के साथ में मिलके Olympic value education programme OVEP India में सक्सेसफुल इन्होंने कंडक्ट किया है। नेक्स्ट पूछ रहा है what is the full form of a help? Answer क्या हो जाएगा? Accredited agent for health and extension of livelihood production. Next कह रहा है कि इसराइल से सिटीजन्स को लाने के लिए कौन सा इंडिया ने ऑपरेशन चलाया? आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑपरेशन अजय। इंडिया ने लॉन्च किया है operation Ajay to facilitate the return from Israel to its citizens who wish to return. ठीक है, नेक्स्ट है आपका eighth BRICS international competition conference was held in which city? इनमें से कौन से शहर में हुआ? तो आंसर क्या होगा?
करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर New Delhi. So eighth BRICS international competition जो है कॉन्फ्रेंस हुई थी न्यू दिल्ली के अंदर, जिसको यहाँ पर जो लॉ एंड पॉलिसी से रिलेटेड इस कॉन्फ्रेंस के थीम रखे गए। Assam cabinet approved how much crore rupees for 1000 kilometre long economic corridor project in the state under the Asom Mala scheme. Correct answer क्या होगा यहाँ पर? 3000 करोड़ रुपीज। तो 3000 करोड़ रुपीस अप्रूव किए गए हैं for 1000 kilometre long economic corridor project in the state Assam under the Assam Mala scheme. Next है आपका which state government has approved the Lake Ladki Yojana dear daughter scheme for families of for families with annual income up to 1 lakh rupees. Hello Abhay, how are you? Thank you Devendra Kaushik, thank you so much. Correct answer हो जाएगा महाराष्ट्र में जो येलो और सैफरन राशन कार्ड होल्डर्स हैं उनको फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे right at the time of the birth of their girl child, और उसके बाद में ऐसे करते करते अठारह साल तक टोटल उनको मिल जाएंगे one point zero one lakh rupees in total after completion of eighteen years of that girl. और यहाँ पर ये स्कीम लॉन्च हुई है फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से। नेक्स्ट है आपका who among the following has been honoured with the first ever girls leading change award by US first lady Jill Biden. Correct answer क्या होगा यहाँ पर? करेक्ट आंसर हो जाएगा गीतांजलि राव 14 और इनके अलावा अदर यंग वुमेन लीडर्स जो है उनको भी ऑनर किया गया है। टीनेजर हैं गीतांजलि राव, इंडियन अमेरिकन इन्वेंटर हैं एंड यहाँ पर टोटल 15 यंग वुमेन लीडर्स को सिलेक्ट किया गया था by White House gender policy council, जहाँ पर फर्स्ट लेडी जिल बाइडन जो है उन्होंने इनको सम्मानित किया। SBI clerk GA score booster batch जो है गाइस ये अभी आपका मिल जाएगा because Christmas sale चल रही है, ठीक है, और uh, आप लोगों के लिए क्रिसमस सेल जो है उसमें ये कोर्स आपको I think पड़ जाएगा near about five ninety nine rupees का, ठीक है। तो यहाँ पर आप SHEETAL कोड अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका किसी का भी कोई डाउट है इसके रिगार्डिंग कि लाइक मैम इसमें क्या क्या हमें ऑफर होगा, क्या क्या मिलेगा, तो आप अपना डाउट भी पूछ सकते हैं, that is not a problem. और उसके अलावा ये अभी आपका बैच जो है ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर से शुरू हो जाएगा। तो जिनको सिर्फ और सिर्फ ऐसा है ना कि बस जीए का तैयारी करना है, तो वो यहाँ पर जीए का तैयारी जो है वो शुरू कर सकते हैं इसके थ्रू।
और अगर मैं यहाँ पर बात करूँ कि इसके अलावा आप कौन सा कोर्स ले सकते हैं, SBI Clerk का पीडीएफ लाइव प्रैक्टिस बैच जो है वो भी आप लोग ले सकते हैं। या फिर अगर आप अलग अलग कोर्सेज नहीं परचेज करना चाहते तो आपके पास में एक बहुत अच्छा ऑप्शन है कि आप ना बैंकिंग सुपर इलीट को ऑप्ट कर सकते हो। जो बैंकिंग सुपर इलीट है उससे क्या होता है कि आपको ना एक्सेस मिल जाता है, एक सेकेंड, हाँ, जो बैंकिंग सुपर इलीट है ना उससे आपको एक्सेस मिल जाता है इन सभी कोर्सेज मॉक टेस्ट का जो भी oliveboard पर है, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस रिलेटेड जितने भी कोर्सेज हैं। तो बैंकिंग सुपर इलीट आप लोग ले सकते हैं। अभी बैंकिंग सुपर इलीट पर भी कुछ अच्छा ऑफर चल रहा है, क्या ऑफर चल रहा है मैं एक बार आपको देख के बताती हूँ। तो बैंकिंग सुपर इलीट ले सकते हैं आप लोग, कोर्सेज मॉक टेस्ट, मतलब आपको फिर अलग अलग कुछ भी परचेज करने की ज़रूरत नहीं है, एक चीज़ ली और वो भी आपके पूरे छः महीने तक बड़े आराम से यहाँ पर चलेगी। और 26 दिसंबर तक आपका क्रिसमस कार्निवल चल रहा है। इस पे क्या हो रहा है कि बैंकिंग सुपर इलीट पर आपको two x validity plus twenty percent का ऑफ मिल रहा है, ठीक है। तो बैंकिंग सुपर इलीट पर ये है। और SBI Clerk जो है पीडीएफ लाइव प्रैक्टिस बैच, इस पर आई थिंक मैक्सिमम इस इस वक्त जो है 45% का ऑफ मिल जाएगा आपको, विच इज़ द हाईएस्ट जो आपको SHEETAL कोड अप्लाई करने पर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर SHEETAL कोड अप्लाई करें to get maximum discount on all these batches. Next है यहाँ पर आपका who has launch the trailer of enthralling animated series Bharat है हम इन न्यू दिल्ली। भारत है हम नाम की एक एनिमेटेड सीरीज इनमें से किसने इनॉग्रेट किया? अनुराग ठाकुर ने। क्रिश, ट्रिश एंड बाटली बॉय, तीन कैरेक्टर हैं इसमें। नेक्स्ट है आपका which edition of landscape and gardening expo 2023 has been inaugurated by actress Varsha Usgaonkar. Correct answer क्या होगा? कौन सा रिपीट करना है भूमि? <laughs> ये रही, मैंने ही लिखा था SHEETAL शर्मा। <laughs> ऑप्शन में मैंने ही लिखा था, तुम लोगों को कि मैं क्या ही बोलूं अब। अब मैंने क्वेश्चन देखा तो मुझे याद आया कि ये तो मैंने ही लिखा है, अपना ही नाम। ऐसे मैं किसी किसी में पंगे ले लेती हूँ, ये मेरा पुराना काम है स्वाद लेने का। सो सिक्सटीन्थ एडिशन था लैंडस्केप एंड गार्डनिंग एक्सपो का। I am too much obsessed with myself, कई बार मुझे लगता है, और हर किसी को होना चाहिए थोड़ा बहुत ऑब्सेशन तो अपने लिए होना चाहिए कि फिर ज़रूरत नहीं पड़ती है कि कोई दूसरा पर्सन आपको लाइक करे, कोई दूसरा पर्सन आपकी तारीफ करे, खुद ही करते रहो। मतलब खुश रखो अपने आप को, अपने आप को खुश रखने की जिम्मेदारी तुम्हारी खुद की है। दुनिया कुछ भी बोलते रहे बोलने दो, कोई बोलता है तो बोलो कि अच्छा मुझे बोल रहे हो क्या, पता नहीं कुछ सुनाई नहीं दे रहा है मुझे, शायद साथ वाले को बोल रहे होंगे। कोई तुम्हें कुछ गाली दे के निकल रहा है, कोई तुम्हें ये बोल रहा है कि तुम ऐसे हो तुम वैसे हो, घर वाले बोल रहे हैं तो बोलो कि मैं एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा, मैंने एक्सेप्ट ही नहीं किया।
जैसे कि एक स्टोरी थी, अ, मैंने भी खुद किसी से सुनी थी, तो पता नहीं मैं कितनी अच्छी बता पाऊंगी नहीं बता पाऊंगी पता नहीं, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि शेयर कर दूँ क्योंकि उस स्टोरी का मुझ पर बड़ा अच्छा इम्पैक्ट पड़ा है। तो क्या पता आप में से एक दो स्टूडेंट पर भी इम्पैक्ट पड़ गया तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी। कि ऐसे मतलब बोला था कि शायद पता नहीं, अ, गौतम बुद्ध थे या कोई और थे, उनको ना एक इंसान बहुत ज़्यादा गालियाँ दे रहा था, है ना, मतलब बहुत ज़्यादा उनको बुरा भला कह रहा था बेसिकली। तो बार बार बोले जा रहा था, बोले जा रहा था, और वो एकदम काम बैठे हुए थे। तो एक पर्सन वहाँ से जो काफ़ी देर से देख रहा था, वो देखते हुए कि ये इंसान सुनाया जा रहा है, सुनाया जा रहा है, और दूसरा बंदा रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहा है। तो जब वो बंदा सुना सुनो के चला, चला जाता है तो वो पूछते हैं कि आपने उसको पलट के कुछ बोला क्यों नहीं, वो आपको इतना कुछ सुना के गया है, आप उसकी बात क्यों सुन रहे थे, आपको उसको कुछ बोलना चाहिए था ना कि ऐसे तो कोई भी बदतमीजी करके चला जाएगा। तो उन्होंने बोला अच्छा वो मुझसे बोल रहा था क्या, क्योंकि मैंने तो एक्सेप्ट किया ही नहीं, उसने गाली दी जो भी बोला मैंने उसे एक्सेप्ट किया ही नहीं, और जब तक मैं एक्सेप्ट नहीं कर रहा तब तक मैं ये मानता ही नहीं कि वो मुझे कह रहा था, मुझे लगा वो किसी और को कह रहा था। तो ऐसे ही हम लोगों को कोई कुछ कह रहा है तो तुम लोग एक्सेप्ट ही मत करो, है ना, एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे। हमने तुम्हारी गालियां स्वीकारी ही नहीं है, हमने तुम्हारी गालियों को खुद पे लिया ही नहीं है, तुम्हारी डांट को, किसी भी चीज़ को, बेशरम हो जाओ। So which edition of Ladakh Zanskar Festival 2023 has been inaugurated at Padum in Zanskar, Kargil? तो आंसर क्या हो जाएगा, एट्थ एडिशन इसका यहाँ पर हुआ, ठीक है। नेक्स्ट है आपका हुआ is inaugurated Nagaland's first medical college, Nagaland Institute of Medical Sciences and Research in Kohima, Nagaland. Answer क्या होगा इधर? सही बात है, मैं मेरी फेवरेट हूँ। टॉपिक बता दो मैम, कौन सा टॉपिक बता बताना है आपको? देखो ए, अभी तुम लोग इतने मतलब इतने मॉडेस्टी से आंसर्स कर रहे हो और इतने मतलब तुम्हारा बहुत दिल जो है, तुम लोगों का दरिया दिल है, बहुत दरिया दिल के लोग हो, लेकिन मैं फिर भी ये कहना चाहूँगी कि जो लोग मुझे कह रहे कि मैम आप हमारे लिए आप ही विनर हो, तो मैं तुम्हें बताऊंगी एक दिन मैं ज़रूर कोई ना कोई अवार्ड, अच्छा अवार्ड ज़रूर जीतूंगी, सिग्निफिकेंट अवार्ड ज़रूर जीतूंगी, और जब जीतूंगी तो तुमको पता चलेगा कि अरे इन मैम से तो हम पढ़े हुए हैं, ये मैम से तो हम पढ़े थे। तो कुछ बड़ा इंसान तो मुझे ज़रूर बनना है, और ये मैं मैनिफेस्ट करती रहती हूँ, करती रहती हूँ, और मुझे लगता है कि मैं अभी तक ज़िंदा हूँ ना, तो इसका मतलब मुझे कुछ बड़ा करना है, इसलिए भगवान ने मुझे ज़िंदा रखा हुआ है। तो अपने आप में खुद ही खुश होना, खुद ही अपने लिए दिमाग में बना रखी है एक इमेज, तो अच्छी चीज़ है ना। तुम लोग भी ऐसे बना के रखो कि हमें लाइफ में कुछ बहुत बड़ा करना है, इसीलिए ना भगवान ने हमें अभी तक ना कुछ भी चुटपुट नौकरी दी ही नहीं है, कुछ बड़ा करने वाले हैं हम लोग, कुछ अच्छा करने वाले हैं। और मैंने ये सच में देखा है कि जितना जैसा तुम सोचते हो ना अल्टीमेटली ना तुम्हें वैसी चीज़ें दिखने लग जाती है। अगर आप चीज़ों को नेगेटिवली लोगे ना, नेगेटिव सोचोगे, तो अगर कोई पॉजिटिव भी बोल रहा है ना तो उसमें भी आप कहीं ना कहीं नेगेटिव ढूंढ लोगे। जब आप इतना ज़्यादा नेगेटिव ढूंढते रहोगे, देखते रहोगे, तो अल्टीमेटली आपको लगेगा कि आपके साथ सब नेगेटिव हो रहा है और वो होगा भी। तो अगर आपको चाहिए कि आपकी ज़िंदगी में सब कुछ पॉजिटिव हो तो आपको क्या करना है, पॉजिटिव सोचना है। क्योंकि जब पॉजिटिव आप सोचोगे, बोलोगे, है ना, तो आपको चीज़ें भी पॉजिटिव अप्रोच के तहत ही दिखेंगी और आपके साथ में पॉजिटिव चीज़ें होंगी भी। तो it is very important. And चाहे पॉजिटिव हो ना हो, लेकिन क्योंकि आप चीज़ों में नेगेटिविटी को छोड़ के पॉजिटिविटी देख रहे हो, तो आपका जो मन है ना वो हमेशा संतुष्ट रहेगा, एक कंटेंटमेंट रहेगा आपके अंदर और हमेशा आप खुश रहोगे। That is more important. ज़िंदगी में आए, कमा के गए, लेकिन दुखी रह के गए तो क्या जिया तुमने। ज़िंदगी में आए, चाहे थोड़ा कमाया, थोड़ी चीज़ें ली, लेकिन एटलीस्ट खुश, खुशी के साथ जियो, हंस रहे हो, मज़े आ रहे हैं ज़िंदगी में, मज़े, छुट्टी के मज़े लूट रहे हो, तो क्या दिक्कत है। So Nagaland Institute of Medical Sciences and Research को ये जो है ये नागालैंड का पहला मेडिकल कॉलेज है जो कोहिमा नागालैंड के फेरी बगाई नाम की जगह है वहां पर खोला है। और वो भी किसने इनॉग्रेट किया, हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया ने। नेक्स्ट आपका Union Minister for Fisheries Purushottam Rupala begin the tenth phase of Sagar Parikrama from which city. तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा चेन्नई, तमिलनाडु। यार मैं जब ऐसी वैसी बातें करती हूँ तो क्लास में से बच्चे भाग क्यों जाते हैं, मैं बहुत गंदा बताती हूँ क्या, मैं इत, इतना गंदा प्रवचन देती हूँ, मैं आज के बाद कभी प्रवचन नहीं दूंगी। क्लास में मेरे स्टूडेंट्स रहेंगे, जैसे ही कुछ इधर उधर मैंने थोड़ा बहुत मोटिवेशन देने की कोशिश की, मतलब मैं मोटिवेशन स्पीकर तो कभी नहीं बन सकती। अब मेरे को समझ में आ गया है कि भाग जाते हैं क्लास छोड़ के। क्या होगा करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर Jharkhand. So women hockey Asian championship trophy जो है will be organised, कब से कब तक ऑर्गेनाइज हुई थी? 27 से लेके 5 नवंबर तक चली थी। कहाँ पर चली थी? झारखंड में चली थी। अब इंपॉर्टेंट चीज, इसके मैस्कॉट का नाम यहाँ पर क्या था? मैस्कॉट का नाम था जूही। और यहाँ पर प्लस आपको याद रखना है कि जो झारखंड के सीएम है Hemant Soren and the president of International Hockey Federation which is Dato Tayyab Ikram, उन्होंने ट्रॉफी अनवेल किया, इवेंट का मैस्कॉट जूही अनवेल किया इसके लिए। और कहाँ पर? रांची झारखंड के अंदर। जो मैस्कॉट है Juhi, it is basically a popular elephant at Betla National Park. तो बेटला नेशनल पार्क भी कहाँ पर है? वो झारखंड के अंदर है। सिक्स कंट्रीज यानी कि India, Japan, South Korea, India, China, Malaysia और थाईलैंड, इन छह कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है। नेक्स्ट है आपका which edition of landscape and gardening expo has been inaugurated by actress Varsha Usgaonkar, अभी पढ़ा था हमने सिक्सटीन है। Which state CM has launch the Rabi campaign 2023। तुमको बताया था मैंने winter crop, monsoon crop, summer crop सब बताया था ना।
अच्छा खाना ठंडा हो गया है यार, ये कौन बंदे हैं जो हर वक्त खाते रहते हैं। मैं वहाँ पर मैं सच में मैं ना लंच बहुत रेयर करती हूँ, मैं ब्रेकफास्ट बहुत हैवी करती हूँ। जब ब्रेकफास्ट ढंग से नहीं होता तो ही मैं लंच करती हूँ, अदरवाइज मैं एक बार ऐसा ब्रेकफास्ट करती हूँ कि उसके बाद में फिर मैं इवनिंग में ही जाके कुछ इवनिंग टाइप में स्नैक्स वगैरह या कुछ इस टाइप का देखती हूँ कि जैसे चीला खा लिया या पोहा खा लिया इस टाइप से, अदरवाइज हैवी ब्रेकफास्ट और आधी बार लंच स्किप और डिनर ठीक ठाक, बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं डिनर और लाइट भी नहीं। आंसर क्या होगा यहाँ पर? करेक्ट आंसर हो जाएगा Bihar CM Nitish Kumar has launch the Rabi campaign 2023। Rabi campaign इन्होंने लॉन्च किया तो क्योंकि यहाँ पर जो इनका राबी सीजन है ना उसके सक्सेस के लिए यहाँ पर इस कैंपेन को लॉन्च किया गया है। जास्कर फेस्टिवल हमने कर लिया, एट्थ एडिशन हुआ था अभी यहाँ पर लद्दाख में। नागालैंड, ये डबल डबल क्यों आ रहे हैं मनसुख मांडविया ने, हाँ ये वाला India to push developed nations to become carbon negative before which year, कि इंडिया जो है वो कार्बन नेगेटिव बनने के लिए कब कह रहा है, डेवलप्ड नेशन को कह रहा है 2050 तक कार्बन न्यूट्रल नहीं, आप कार्बन नेगेटिव बनिए। बहुत टाइम होता है कार्बन नेगेटिव बनने के लिए। According to government data female labour force participation rate in the country has improved significantly by 4.2% to what percent in 2023। Correct answer क्या हो जाएगा, 4.2% से बढ़ के फीमेल का लेबर फोर्स के अंदर जो पार्टिसिपेशन है ये पहले 4.2% हुआ करता था, अब बढ़ के कितना हो चुका है, थ्री थर्टी सेवन परसेंट हो चुका है। अगर मैं बात करूँ 2017 की भी तो उस वक्त पर भी 23.3% था, और 2017 से अब मैं अगर 2023 की बात करूँ या 2022 की बात करूँ तो आंसर क्या होगा, 37% होगा। नेक्स्ट है आपका प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने एक नया गरबा सॉन्ग जो है माड़ी नाम का ये लॉन्च किया है, और इस सॉन्ग का जो गाया गया है वो किसने गाया है यहाँ पर, तो दिव्या कुमार ने। नेक्स्ट है आपका prime minister Narendra Modi has inaugurated which edition of global maritime India summit 2023। Correct answer क्या होगा इस बार, third global maritime India summit 2023 यहाँ पर कंडक्ट कराया है और जिसको अटेंड किया था पीएम मोदी जी ने। सीएम ऑफ यूपी योगी आदित्यनाथ ने equestrian statue of freedom fighter Raja Rao Ram Baksh Singh in which district, तो राम बख्श सिंह की घुड़सवारी प्रतिमा का अनावरण इन्होंने कहाँ पर किया है, उन्नाव में, उन्नाव डिस्ट्रिक्ट है ना जो यूपी की, वहां पर किया है। प्लस यहाँ पर इन्होंने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स 804 करोड़ रुपीस के जो है उनका ऐलान भी किया उन्नाव डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट है आपका who has been launch the fourth agriculture road map of Bihar in Patna. Answer होगा प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने फोर्थ इस टाइप का agriculture road map Patna Bihar में लॉन्च किया है, जो इम्प्लीमेंट किया जाएगा पाँच सालों के लिए 2023 से लेके 2028 के बीच में। यहाँ पर लो कॉस्ट फार्मिंग और क्रॉप्स जैसे कि पैडी यानी कि धान, गेहूं यानी कि वीट, मखाना, इन सब का प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए। अक्टूबर 2023 में इंडिया ने ऑर्गेनाइज किया two plus two foreign and defence dialogue with which country in New Delhi. तो आंसर क्या होगा? यूके। तो हमने इंडिया और यूके ने मिलकर two plus two foreign and defence, यानी कि एक बंदा इधर से फॉरेन जो आपका डिफेंस मिनिस्टर होता है ना वो, और एक बंदा यूके की तरफ से, तो दो हो गए। तो टू प्लस टू क्यों है? क्योंकि दो फॉरेन मिनिस्टर और दो ही डिफेंस मिनिस्टर, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर who among the following has address the fifth edition of India STEM summit 2023 in New Delhi. STEM मतलब क्या है? Science, technology, engineering and mathematics. तो ये बन के स्टेम बनता है। इसका फिफ्थ एडिशन नितिन गडकरी जी ने यहाँ पर न्यू दिल्ली में इसको इनॉग्रेट किया। नेक्स्ट है आपका which organisation approved 181 million US dollar loan Ahmedabad के पेरी अर्बन एरियाज की इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट के लिए। आंसर क्या हो जाएगा? एडीबी ने दिया 181 मिलियन यूएस डॉलर का लोन किसको? अहमदाबाद पेरी अर्बन एरियाज के लिए। Lok Sabha speaker Om Birla handed over the P twenty यानी कि parliament twenty presidency to which countries parliament. Obviously बात है कि जी ट्वेंटी जो है अब वो हैंड ओवर हो चुकी है ब्राजील को। एक दिसंबर 2023 से इन्होंने यहाँ पर उसको ऑलरेडी चार्ज ले लिया उसका। तो जो पी ट्वेंटी है पार्लियामेंट ट्वेंटी का प्रेसिडेंसी भी ओम बिरला ने इनको यहाँ पर हैंड ओवर कर दिया। Which company has signed three pacts with IT ministry in areas of uh, semiconductors, artificial intelligence and quantum computing? तो आंसर क्या हो जाएगा? आईबीएम। तो यहाँ पर आईबीएम जो है ये यूएस की मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है। इसने तीन पैक्ट्स एग्रीमेंट ज्वाइन किए हैं, साइन किए हैं विद IT ministry. तीन एरियाज कौन कौन से? एक सेमीकंडक्टर है, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और एक क्वांटम कंप्यूटिंग है। ये क्वेश्चन भी आया था ना, I think ये क्वेश्चन शायद S B I P O mains में आया था, ऐसी किसी में आया था, उतना अच्छे से याद नहीं आ रहा है। Education minister Dharmendra Pradhan launched a web portal and special modules on ISRO ambitious Chandrayaan three mission for school students. What is the name of this web portal? तो आंसर क्या होगा? अपना चंद्रयान। अमूल की कौन सी कैंपेन जो है टाइम स्क्वायर में दिखाई गई? प्लस अभी अमूल जो है उसको iconic change maker of the year award मिला था, और जो आरबीआई है उसको business line iconic change maker of the year award मिला था, है ना, 2023 के लिए। और अमूल की बी मोर मिल्क कैंपेन जो है वो न्यूयॉर्क के टाइम स्क्वायर पे इस बार फीचर हुई। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने 511 प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्य विकास केंद्र महाराष्ट्र में यहाँ पर लॉन्च किए हैं। Education minister Dharmendra Pradhan has launch the India skills 2023 competition in New Delhi. October 2023 में which edition of India France military sub committee meeting हुआ? तो आंसर क्या होगा? ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन हुआ था इंडिया और फ्रांस की मिलिट्री सब कमेटी का।
इंडिया के external affairs minister S Jaishankar ने जो हाँ रविंद्रनाथ टैगोर जी का जो प्रतिमा है उसका इनमें से कौन से देश के उधर जाकर उसका अनावरण किया है? तो आंसर होगा वियतनाम। तो वियतनाम के अंदर एस जयशंकर गए और वहाँ पर रविंद्रनाथ टैगोर जी का जो मूर्ति है, प्रतिमा है, उसका अनावरण किया। Which state government has launched an exclusive project for the conservation of Nilgiri tahr in the state? तो आंसर क्या होगा? तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के अंदर यहाँ पर एक नीलगिरी ताहिर इनका क्या है, basically it is a Nilgiri tahr जो है वो इनका स्टेट एनिमल है, तो उसके कंजर्वेशन के लिए इसको किया गया है। वैसे एर, जो एरनवा एर, एराविकुलम National पार्क जो है वहाँ पर वेस्टर्न घाट्स में इनकी काफ़ी पॉपुलेशन मिलती है नीलगिरी ताहिर की। नेक्स्ट है आपका which edition of Dehradun literature festival जो देहरादून में चलाया गया 27 से 29 ऑफ अक्टूबर के बीच में, so it was the fifth edition of Dehradun literature festival. Which UT recently launch the whole of government approach? कौन सी यूनियन टेरिटरी ने whole of government approach launch किया है? तो जम्मू एंड कश्मीर में इसको लॉन्च किया गया है। यहाँ पर sixth capacity building programme for officers of Jammu and Kashmir administrative services का ऑर्गेनाइज कराया गया था by the national centre of good governance. इसे गुड गवर्नेंस से मेरे दिमाग में एक क्वेश्चन आया कि हमारे देश में नेशनल गुड गवर्नेंस डे जो है कब सेलिब्रेट होता है? आंसर करना एक बार कॉमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched the Mukhyamantri Makka mission to promote maize cultivation? Maize cultivation को प्रमोट करने के लिए मक्का मिशन जो है ये कौन से स्टेट ने लॉन्च किया है? आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा के अंदर इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है आपका which of the following has developed Vidya Samiksha software Sagar से Saransh as part of the Vidya Samiksha Kendra for amplifying database decision making. Correct answer क्या हो जाएगा? Central board of secondary education यानी कि सीबीएसई ने डेवलप किया है विद्या समीक्षा सॉफ्टवेयर सागर से सारांश नाम से। देन है आपका according to the latest sample registration survey report of 2020 the sex ratio of birth improve from 904 in 2017 to 19 से बढ़कर 2018 से 20 के बीच में, यानी कि 2017 से 19 के बीच में हुआ करती थी 904, अब ये 2018 से 2020 के बीच में कितनी हो गई है? 907। तीन ही बड़े हैं, लेकिन it is also very important कि एक एक यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, एक एक स्कोर इंक्रीज होना। अक्टूबर 2023 में PM Narendra Modi ji virtually inaugurated the Bengaluru metro's dash line operation. Bangalore metro में नई पर्पल लाइन का यहाँ पर इनॉग्रेशन किया है पीएम मोदी जी ने। A two day long anthurium festival begin with all festivities and enthusiasm in which state? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Mizoram. In Mizoram a two day long anthurium festival begin with all festivities and enthusiasm Reiek Mamit district of Mizoram के अंदर।
नेक्स्ट है आपका जो लार्जेस्ट टेक्सटाइल इवेंट हुआ वर्ल्ड का, उसका नाम है भारत टेक्स 2024। ये इनमें से कौन से शहर में कंडक्ट कराया जाएगा 26 फरवरी से लेके 29 फरवरी तक? तो आंसर क्या हो जाएगा? New Delhi. So Indian textile industry in collaboration with industrial bodies will host the world's largest textile event Bharat Tex 2024 26 फरवरी से लेके 29 फरवरी के बीच में under the make in India spirit. According to the rating agency CRISIL, India will spend nearly 143 lakh crore rupees on which sector between fiscal 2024 to 2030, more than twice the 67 lakh crore spent in the past seven financial years starting from 2017. Infrastructure sector में पिछले सात सालों में आपका टोटल पैसा जो खर्चा हुआ है ना 67 लाख करोड़ रुपीस स्पेंड हुए इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में। लेकिन कह रहा है जो आने वाले सात साल है 2023 से 2030 के बीच में, उसके अराउंड मोर देन डबल हो जाएगा, यानी कि 147 लाख करोड़ के अराउंड स्पेंडिंग होने वाला है। अमित शाह जी ने इंडिया का पहला liquid nano D ammonia phosphate DAP plant of IFFCO कौन से शहर में लॉन्च किया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? अहमदाबाद। तो इंडिया का पहला liquid nano D ammonia phosphate plant of IFFCO यानी कि Indian farmer fertiliser cooperative limited Ahmedabad Gujarat के अंदर इन्होंने लॉन्च किया। जो नैनो डीएपी होता है ना, जो डाई अमोनिया फॉस्फेट, उसके अंदर एट परसेंट नाइट्रोजन होता है और सोलह परसेंट फॉस्फोरस होता है। और ये जो आपका लिक्विड डीएपी जो है ये रिप्लेस कर सकता है एक पचास किलो का जो बैग आता था ना पहले ट्रेडिशनल डीएपी का, क्योंकि अब ये लिक्विड है तो यहाँ पर आपको पचास किलो का बैग लेने की जरूरत नहीं है। इसका प्राइस रखा गया है thirteen fifty for the farmers. और इफको जो है it owns a patent on its nano urea and nano DAP. ये इस टाइप का बड़ा ही इनोवेटिव प्रोडक्ट है जो वर्ल्ड में पहली बार इंडिया में शुरू किया गया है, नैनो एंड लिक्विड डीएपी वाला। नेक्स्ट है आपका advanced driver assistance system ADAS show organized by the International Center for Automotive Technology will be held on the 7th of December in which city? तो आंसर होगा गुरुग्राम में। नेक्स्ट है यहाँ पर the Ministry of Education and Government of India has initiated APAAR ID known as one nation one student ID card. तो अपार का फुल फॉर्म पूछा है तो आंसर क्या होगा? Automated permanent academic account registration registry ID. तो वन नेशन है, एक देश है, एक स्टूडेंट का एक आईडी कार्ड हो जिसमें उसने जो भी स्कूलिंग यूनिवर्सिटी से लेके जो भी अकेडमिक्स में किया है सब एक जगह पर डेटा अवेलेबल हो, वो भी digitally. Tamil Nadu has collaborated with which country on a smart tech project aimed at sustainable water, waste and resource management? ये मैं आप दे रही हूँ आपका होमवर्क, चलो ये मैं तुम्हें बता देती हूँ। आंसर हो जाएगा यूके। यूके और Tamil Nadu government sustainable water, waste and resource management पर यहाँ पर स्मार्ट टेक प्रोजेक्ट लॉन्च किया। ये मैं तुम लोगों के लिए होमवर्क दे रही हूँ। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है I star talent connect portal, जिससे उस स्टेट के अंदर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज यानी कि रोजगार को बढ़ावा दिया जा सके। ये आपका होमवर्क है जिसका आपको आंसर सबमिट करना है in the comment box. And यहाँ पर ये sheetal शर्मा मैम ऑफिशियल, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इधर आप लोग ज्वाइन कर लेना।
एंड uh, यहाँ पर 51,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स है, इधर ज्वाइन कर लो and use Sheetal code to get maximum discount on Oliveboard. आज के लिए बस इतना ही। अभी क्रिसमस सेल चल रहा है तो आपको बहुत ह्यूज डिस्काउंट मिल जाएगा oliveboard पर। अब मिलती हूँ आपसे मंडे को 12 पीएम पर। Till then take care, bye bye, have a nice day. And Monday को 12 पीएम के अराउंड आपका मैराथन सेशन होगा RBI assistant mains के लिए, तो ज्वाइन करना ना भूलें। Bye bye and take care, thank you so much.